दोस्तों, आज की घटना ऐसी है जिसे सुनकर आप शिव जी की आराधना बिना किए नहीं रहोगे। दोस्तों, हिमालय हिमालय के एक शहर में रहते हैं। उन्होंने बताया कि मेरा परिवार तो भारत में रहता है, लेकिन मेरी नौकरी चीन के एक शहर में लगी थी, इसलिए मैं और मेरी पत्नी वहीं पर रहते थे। एक बार कंपनी ने कुछ खास कार्य के लिए हम कुछ लोगों को उसी शहर में भेज दिया था जहाँ से ये कोरोना वायरस फैला था, और वहाँ अलग से रहने के लिए पहले से ही कमरे बुकिंग किए गए थे। कुछ दिनों तक तो सब कुछ ठीक चलता रहा, लेकिन दिसंबर में अचानक यह बीमारी वहाँ पर फैलने लगी। एक के बाद एक मौतें होने लगी। हम कंपनी के सदस्यों की भी जांच होनी थी। एक दिन उस कंपनी के 200 लोगों का सैंपल लिया गया, जिसमें 70 लोग पॉजिटिव मिले। मैं काफ़ी डर गया था क्योंकि मैं टेस्ट करवाना नहीं चाहता था, क्योंकि खबरों के अनुसार उन दिनों इस बीमारी से लोग तड़प तड़प के मर रहे थे। इसलिए मैं बहुत ही डर चुका था और अपने आप को अपने कमरे से एक दिन बाहर नहीं निकला और महादेव का जाप करने लगा। लेकिन जब मैं दूसरे दिन खड़ा हुआ तो अचानक मैं बेहोश हो गया और मुझे कुछ भी याद नहीं रहा। लेकिन जब मैं बेहोशी से जागा तो मैंने अपने आप को हॉस्पिटल में पाया। मैं बहुत ही डरा चुका था, लेकिन मैंने महादेव का जाप करना बंद नहीं किया था। मुझे तीन दिन आईसीयू वार्ड में रखा और जनरल वार्ड में दाखिल कर दिया गया। मैंने जब उन डॉक्टरों से सब बातें पूछी तो उन्होंने कहा कि बीमारी तो तुम्हें भी थी, लेकिन तुम्हारा इम्यून सिस्टम सही होने के कारण तुम्हारे शरीर पर इस बीमारी का ज़्यादा असर नहीं पड़ा। मैंने जब उनसे पूछा कि मुझे यहाँ पर कौन लेकर आया तो उन्होंने कहा कि तुमने ही फ़ोन लगाया था। लेकिन हैरानी की बात तो यह थी कि मैंने अपने फ़ोन से लगाया ही नहीं था और ना ही वहाँ पर मुझे कोई दूसरा पहचानता भी नहीं था। अतः मैं वहाँ से ठीक होकर अपने घर वापस आ गया। लेकिन मैं आज भी हैरान हूँ कि आखिर वह फ़ोन हॉस्पिटल में किसने लगाया। लेकिन मुझे मेरे महादेव पर पूरा भरोसा है कि वे अपने भक्तों की रक्षा करने के लिए कभी भी किसी भी रूप में आ सकते हैं। हर हर महादेव।